जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर और लाडलो और लाडलो, स्वागत है आप सभी का ARMY ACADEMY यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज का वीडियो स्पेशली SSC GD के छात्रों का, अब आपको पता है एग्जाम आपके निकट आ गया, SSC GD exam मात्र आपके पास में 15 से 20 दिन का ये समय बचा है। अब इन दिनों में आपको विशेष रूप से किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए वो मैं बता देता हूँ। लाडलो, विशेष रूप से आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, किस प्रकार अब लास्ट के 15-20 दिन आपको तैयारी करनी चाहिए, वो रणनीति मैं बता रहा हूँ। अंतिम के 15 दिनों में बहुत सारे बच्चे जो गलती करते हैं, सबसे बड़ी गलती है, आप जिंदगी भर पछताओगे लाडलो, सबसे बड़ी गलती इसकी की वजह से, एक गलती की वजह से बहुत सारे बच्चे फिर अंतिम समय तक पछताते रहते हैं और फिर बोलते हैं कि गुरुजी हमने मतलब मेहनत हम बहुत किए लेकिन नंबर नहीं आया। अधिकतर बच्चों के साथ ऐसा होता है। क्यों? देखिए अंतिम के समय में ज्यादातर लड़के क्या करते हैं, सिर्फ मॉडल पेपर पे फोकस करते हैं। लाडलो मॉडल पेपर आपका एग्जाम तो लेते हैं, लेकिन याद रखिए ये आपका कोई मैटर क्लियर नहीं करते हैं, कोई भी मैटर या आपका कोई भी कमजोर चीज को क्लियर नहीं करते हैं मॉडल पेपर। मॉडल पेपर आपको देने चाहिए, यानी दिन का एक, इससे ज्यादा नहीं देना चाहिए। एक दिन में एक मॉडल पेपर लीजिए। अपने आप को जांचना बहुत जरूरी है कि आप कितने कमजोर है, कौन सा सब्जेक्ट आपका कमजोर है, कहां पर आपको कमजोरी है। मॉडल पेपर लेना लेकिन दिन का एक, और वो भी विथ टाइमिंग के लिए। किसके लिए? टाइमिंग के पर्पज से लेना है कि मैं टाइमिंग में कवर कर लूं पूरे के पूरे क्वेश्चन, और टाइमिंग के दौरान ही सब चीजें अटैच कर लूं मैं। यानी सबसे ज्यादातर लड़के जो मात खाते हैं एग्जाम में वो है टाइमिंग। आपके पास में 90 मिनट का समय है, क्वेश्चन आपके पास में 100 है, तो क्वेश्चन पेपर को हल करने का तरीका सीखिए। तरीका क्या होता है, सबसे पहले आपको जीके करना है, उसके बाद में हिंदी, फिर अगर आपकी मैथ अच्छी है तो मैथ और रीजनिंग अच्छी है तो रीजनिंग। इस प्रकार से आपको पेपर को हल करना है। लेकिन आपको सबसे ज्यादा पेपर, मॉडल पेपर जब आप देते हो, याद रखना मॉडल पेपर सिर्फ आपकी टाइमिंग कवर करते हैं बेटा। क्या करते हैं? टाइमिंग कवर करना है मॉडल पेपर से, ना कि मॉडल पेपर आपका कोई चैप्टर क्लियर करते हैं। कोई भी चैप्टर क्लियर नहीं करते। क्या करना है, मॉडल पेपर से आप अपनी टाइमिंग देखिए, टाइमिंग कवर होने के बाद में लाड लो आपको क्या करना है, जितने मैं कई बार बता चुका हूं, जहां आपके मान लो पेपर में 70 नंबर आ रहे हैं और 30 नंबर नहीं आ रहे हैं, तो आपको इस 30 नंबर को देखना है कि ये क्यों नहीं आ रहे, कौन कौन से टॉपिक में नहीं आ रहे, उन टॉपिक्स को दिन में पढ़ाई करना है, ना कि पूरे दिन मॉडल पेपर। आप क्या करते हैं, मॉडल पेपर देंगे उसमें 60 आगे, सोचेगा एक और दे लेता हूं, क्या पता उसमें 70 आ जाए। फिर अगर मान लो उसमें फिर 60 आ गए तो सोचा एक और मॉडल पेपर दे दूं। अगर आप पूरे दिन मॉडल पेपर दोगे तो पढ़ोगे कब? मॉडल पेपर ला दो आपके सिर्फ टाइमिंग मैनेज करने के लिए होते हैं, साथ ही एक आधार बनता है आपको अपने आप को जांचने के लिए कि आपने अब तक जो सिलेबस पढ़ा उसमें से कितना याद है कितना नहीं। बार बार मॉडल पेपर देने से आपकी रुचि खत्म होती है पढ़ाई के प्रति, याद रखना आपकी स्टडी करने की जो रुचि है, जो क्षमता है, वो खत्म हो जाती है बार बार मॉडल पेपर देने से। क्यों? क्योंकि मॉडल पेपर दोगे फिर जांचोगे, एक से ज्यादा अगर आपने मॉडल पेपर दिए तो आप उस मॉडल पेपर में जो कमियां रही है उसको पूरी नहीं कर पाओगे अंतिम समय में, ये गारंटी है मेरी, ठीक है। तो अंतिम समय में कमियों को पूरी करने के लिए लाडलो सबसे पहले सबसे ज्यादा जो जरूरी चीज है ध्यान रखना, इनमें एक ही मॉडल पेपर दे, इससे ज्यादा नहीं। इस पेपर की कमियों को अगले पेपर में ना दोहराए। जो भी आपके पेपर में कमी रही है अगले पेपर में उस कमी को ना दोहराए, इस बात का विशेष ध्यान रखें। इस मॉडल पेपर को जब तक आप पूरा क्लियर नहीं कर लो कि हाँ जो जो कमियां हैं अब आगे आपकी क्लियर नहीं हो जाती, तब तक अगला मॉडल पेपर नहीं देना है। ज्यादातर लड़के, ये नहीं मैं आपको बताऊं, ज्यादातर मान के चलिए 70 से 80% विद्यार्थी, 70 से 80% विद्यार्थी एक ही गलती करते हैं। क्या गलती करते हैं भाई? वो क्या गलती करते हैं कि वो मॉडल पेपर देंगे, उनके 50 नंबर आएंगे, फिर देंगे, फिर 60 आएंगे, फिर, लेकिन वो ये नहीं देखेंगे कि मेरे जो नंबर नहीं आ रहे वो क्यों नहीं आ रहे, उसके पीछे रीजन क्या है, मेरे को पेपर अटेंड करने में कहां पर सबसे ज्यादा समस्या हो रही है, और उसका दौरान मैं अगले पेपर में ना करूं, इस बात का ख्याल रखें। अगर उसको समय ज्यादा लग रहा है तो कौन से पार्ट में सबसे ज्यादा समय लग रहा है, उस पार्ट को किस प्रकार से मैं जल्दी जल्दी अटैच करूं। याद रखिए लाडलो, आप अभी एग्जाम दे रहे हो तो जब भी मॉडल पेपर लिखो या हल करो तो पूर्ण रूप से आपको 90 मिनट का समय लेना है और ईमानदारी से ये मान के चलना है कि जैसे आप SSC GD का पेपर दे रहे हो, जितनी मेहनत आप लगा सकते हो उसमें पूरी की पूरी मेहनत के साथ आपको हल करना है। फिर उसको चेक करना है ईमानदारी से। चेक करने के बाद में जो भी आपके रॉन्ग क्वेश्चन है उनको रॉन्ग क्वेश्चनों को पकड़कर उनको हल करना है, उनको आपको हल करना है। जो भी गलती रही आपसे नहीं आता किसी और से पूछिए। जितनी भी आपके इस प्रॉब्लम में मैटर में जितनी भी समस्या रही है उन सभी समस्याओं का समाधान करने के बाद ही आप इसमें जो जो चैप्टर आपके समस्या आ रही है या जो जो टॉपिक आपके क्लियर नहीं हो रहे उन टॉपिक्स के आप यूट्यूब पे क्लास देखिए, या स्पेशली उस टाइप का क्वेश्चन आप देख सकते हो, गूगल कर सकते हो, यूट्यूब पे देख सकते हो, किसी बुक में देख सकते हो। अगर मैथ की समस्या है, रीजनिंग की समस्या है तो आपको मिल जाएगा। <coughs> उसको कंप्लीट करने के बाद ही आगे बढ़े। दूसरा, इसके बाद में पूरा दिन आप सिलेबस का रिवीजन मारने में लगाए लाड़ दो, यानी सिलेबस अगर कुछ रह रखा आपको तो उस पर ध्यान दीजिए और नहीं तो रिवीजन पे ध्यान दीजिए, ना कि पूरे दिन मॉडल पेपर बैठने लग गए। अगर पूरे दिन आप मॉडल पेपर ही करने लग जाओगे तो आप जहां हो वहीं रह जाओगे, नई चीज सीखोगे नहीं। आप सिर्फ अपने आप की जांच करते रहोगे बार बार। बार बार जांचने से आपके नंबर नहीं बढ़ेंगे, ध्यान रखना। अगर आप बार बार अपने आप को जांचोगे उससे नंबर नहीं बढ़ेंगे, नंबर बढ़ेंगे पढ़ने से। जहां आपके नंबर नहीं आ रहे, यानी जिस सेक्टर या जिस टॉपिक में या जिस पार्ट में आपके, जैसे मान लो मैथ में नंबर कम आ रहे हैं तो मैथ की कौन कौन सी प्रश्नावलियां हैं जिनमें नंबर कम आ रहे हैं उनका आप रिवीजन करिए बार बार। उनमें कौन कौन सी समस्या है जिसकी वजह से नंबर नहीं आ रहे उनको पकड़िए।
तब जाके आपके पेपर में नंबर बढ़ेंगे, ना कि बार बार अपने आप को जांचने से। जांचने का मतलब ये नहीं है लाड दो, मॉडल पेपर इसलिए आपको सभी बताते हैं अंतिम समय में कि आपको मॉडल पेपर देना चाहिए या हल करना चाहिए, लेकिन उसका एक उचित समय आपको नब्बे मिनट में ही और दिन में एक से ज्यादा नहीं करनी, दिन में एक से ज्यादा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि मॉडल पेपर से सिर्फ आपको सबसे ज्यादा सीखने वाली चीज है वो है टाइमिंग। टाइम मैनेज करना सबसे ज्यादा सीखने वाली बात है। मॉडल पेपर कभी भी आपका कोई भी टॉपिक या रिवीजन नहीं कर पाता, ध्यान रखना। वो आपको टाइम सिखाता है, साथ ही आपको जांचता है और आपको ये बताता है कि आपकी गलती क्या है, आप में क्या कमियां हैं या क्या आपकी गलतियां हैं। तो आप उन गलतियों को अगर पकड़ के चलते हो और उनको सुधार करते हो तब तो है फायदा, नहीं तो मॉडल पेपर बेटा एक नहीं, एक दिन में चार दे लो, कोई फायदा नहीं होने वाला। अगर मान लो आपके, आपने चेक किया आपके जीके के पार्ट में दस है, बाकी सब में अच्छे नंबर है, तो जीके में दस क्यों है? उन जिन चैप्टरों में आपके नंबर टूटे उन चैप्टरों पे ज्यादा फोकस करिए ताकि आपके अच्छे नंबर बन सके, अच्छे खासे नंबर आ सके। इस बात का विशेष ध्यान रखिए। तो स्टडी ज्यादा करिए। अब अंतिम समय में ध्यान रखना, जो जो आपके सब्जेक्ट आपको लगता है ये क्लियर है उनका क्या करना है, रिवीजन थोड़ा फास्ट करना है। और जिनका अभी तक आपको कमजोर लग रहा है कि ये मेरा अभी भी पार्ट कमजोर है, उस पर थोड़ा सा ध्यान देने का समय लाड़। ज्यादा घबराने वाली बात नहीं है, बीस दिन का समय भी कम समय नहीं होता। आप किसी चैप्टर को एक दिन में कम से कम मैथ के जैसे दो चैप्टर आसानी से क्लियर कर सकते हो, साथ में जीके हिंदी ये इनको लेके भी, ठीक है, रीजनिंग को लेके आसानी से क्लियर कर सकते हो अब अंतिम समय में। तो इसलिए आपको घबराना नहीं है। बहुत सारे बच्चे दिन कम है, दिन कम है, दिन कम नहीं, दिन कम नहीं है, दिन सफिशिएंट है, अभी भी घबराने की जरूरत नहीं। अगर आप मेहनत करते आ रहे हैं तो आपके लिए बहुत दिन है, और अगर आपने मेहनत नहीं की तो फिर तो लाडले आपके कम ही रहेगा। एक ये तो बीस दिन है, आपको नब्बे दिन ही दे देंगे और आप मेहनत नहीं करोगे तो वो भी कम रहेगा, ठीक है। इस बात का पूरा ख्याल रखे लाडलो, अंतिम समय है, इस प्रकार से तैयारी करिए, गलती ना करें, नहीं तो बहुत पछताओ, ठीक है। जय हिंद, जय भारत मेरे लाड।